क्या भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड बनाना संभव है? मुझे लगता है कि शिक्षा और नौकरियों में जाति पर आधारित आरक्षण का जब एक या दो पीढ़ियाँ इस्तेमाल कर लें तो तीसरी पीढ़ी को आरक्षण नहीं मिलना चाहिए।
ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। इस एक सवाल में दो सवाल हैं। क्या समान नागरिक संहिता संभव है? हमें इसे संभव बनाना होगा।
As long as you have a nation where different people have different rules,
जब तक हमारे देश में अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग कानून हैं, तब तक लोग भी अलग अलग होंगे। अगर आप चाहते हैं कि सभी भारतीय बने तो देश में एक ही कानून होना चाहिए। कोई और तरीका नहीं है फिर देश को जोड़ने का। आपके लिए एक कानून और मेरे लिए दूसरा कानून तो हम हर हाल में अलग अलग लोग होंगे। हम खुद को एक ही देश के वासियों के रूप में कभी नहीं पहचानेंगे। हम लगातार इस समस्या का सामना करते आए हैं, लेकिन हमारे अंदर इसे सुलझाने की हिम्मत नहीं है। इसे सुलझाने का समय आ गया है। आरक्षण एक अलग मुद्दा है। मुझे पता है युवा छात्रों को काफ़ी नाराज़गी मुझे सीट नहीं मिली, कम अंकों वाले किसी को सीट मिल गई, ये सभी चीज़ें। लेकिन हमें यह समझना चाहिए कि हमने इस देश में हज़ारों सालों से बहुत से लोगों के साथ इंसानों जैसा व्यवहार नहीं किया है। आज भी अगर आप गाँव में जाएँ तो वो एक ही कुएँ से पानी नहीं भर सकते। वो रेस्टोरेंट में एक ही कप से चाय नहीं पी सकते। उनके कप अलग होते हैं। वो कुछ गलियों में जा नहीं सकते। वो मंदिर के सामने चल नहीं सकते। उनके मुर्दा शरीर गाँव से गुजर नहीं सकते। अगर आप लोगों के साथ ऐसा व्यवहार करें और उन्हें कुछ विशेष अधिकार देकर अपने बराबर ना लाएँ तो ये अन्याय होगा। लेकिन साथ ही प्रवेश के स्तर पर आरक्षण होना चाहिए।
promotion point definitely has to go.
तरक्की के स्तर पर बिल्कुल नहीं। नौकरी और शिक्षा दोनों में आप उन्हें प्रवेश दीजिए, लेकिन ज़रूरी योग्यता के बिना तरक्की मत दीजिए। ऐसा होना ज़रूरी है, वरना हम आरक्षण की वजह से काबिलियत खो देंगे। आरक्षण इस देश में एक दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है, क्योंकि हमने हज़ारों सालों से भेदभाव किया है। आरक्षण इस भेदभाव को मिटाने का प्रयास है। क्या हमने पिछले सत्तर सालों में इसमें सफलता पाई है? हाँ, बहुत से लोग उस पिंजरे से बाहर आ गए हैं, जाति का पिंजरा। लेकिन आज भी एक बड़ी आबादी उसी में फंसी हुई है। तो समय बीतने के साथ हमें आरक्षण को दोबारा से व्यवस्थित करना ही चाहिए। अलग अलग स्थानों पर यह अलग अलग हो सकता है। तमिलनाडु की स्थिति, बिहार की स्थिति, गुजरात की स्थिति, ये स्थितियाँ अलग अलग हैं।
हमें इसे कम से कम हर पाँच साल में दोबारा व्यवस्थित करने की हिम्मत होनी चाहिए। हमें आरक्षण को आंकड़ों के आधार पर व्यवस्थित करना चाहिए, यानी कितनी आबादी गरीबी से निकलकर खुशहाली के ठीक ठाक स्तर तक पहुँच गई है और भेदभाव किस हद तक कम हो चुका है। इस आधार पर आरक्षण को व्यवस्थित करना चाहिए। लेकिन ये राजनीतिक चीज़ है, कोई भी राजनेता इसे छूना नहीं चाहता, क्योंकि चुनाव आंकड़ों का खेल है। ये भी बिल्कुल किसी परीक्षा में जाने की ही तरह है।